डियर स्टूडेंट्स, मैं Anuraj sir the Hecataeus Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत करता हूं। आप सभी को सबसे पहले जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। और इस कोरोना काल में मैं ये चाहता हूं कि आप घर रहें, सुरक्षित रहें और सरकारी जो गाइडलाइंस हैं उनको फॉलो करें। चलिए ज़्यादा बात ना करते हुए अपन अपने टॉपिक पे आते हैं। मैं रीट लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड के लिए आपको science पढ़ाऊंगा और आज हम बात करने वाले हैं रीट लेवल सेकंड की, और इसका हमारा पहला वीडियो होगा और इस पे हम केवल सिलेबस के ऊपर थोड़ा सा प्रकाश डालेंगे और वो भी स्पेसिफिक टॉपिक पे। अपन जानते हैं कि भाई यहाँ पर तीन टॉपिक science के हैं अपने पास, मूलतः फिजिक्स है, केमिस्ट्री है और बायोलॉजी है। तो आज हम बात करने वाले हैं केवल बायोलॉजी के पोर्शन की कि भी बायोलॉजी में कौन-कौन से टॉपिक्स आपके आएंगे, उनका क्या क्राइटेरिया रहेगा और इसमें कौन-कौन से क्वेश्चन कहाँ-कहाँ से बन सकते हैं, इस विषय पे बात करेंगे। चलिए बात करते हैं। जैसा कि आपको बोर्ड पे दिख रहा है, हम जानते हैं रीट लेवल फर्स्ट में हम एनवायरमेंटल स्टडी के कुछ टॉपिक्स को देखेंगे जो बायोलॉजी से संबंधित हैं, लेकिन इसका काम हम तब देखेंगे जब इस पे अपन वीडियो बनाएंगे। आज अपन बनाने वाले हैं केवल रीट लेवल सेकंड पे और उसी के सिलेबस के बारे में अपन यहाँ पे चर्चा करेंगे कि इस लेवल में कौन-कौन से टॉपिक हैं और कहाँ-कहाँ तक ये टॉपिक जो हैं क्वेश्चनों पर अपना प्रभाव डालेंगे। चलिए बात करते हैं। यहाँ पर रीट लेवल सेकंड में जो पहला टॉपिक है वो आपका है माइक्रो ऑर्गेनिज्म। माइक्रो ऑर्गेनिज्म का मीन्स है यहाँ पे सूक्ष्म जीव, और सूक्ष्म जीव का मीन्स आपको समझ आना चाहिए कि सूक्ष्म जीव जो होते हैं वो हमें नग्न आंखों से दिखाई नहीं देते हैं। उनको देखने के लिए हमें सूक्ष्मदर्शी यानी माइक्रोस्कोप की ज़रूरत होती है। और ऐसे सूक्ष्म जीव इस दुनिया में कई प्रकार के हैं, जैसे हम बात कर सकते हैं बैक्टीरिया, वायरस, फंजाई या फंगी बोल सकते हैं इसको, या कवक बोल सकते हैं, प्रोटोजोआ। नेक्स्ट आता है अपने पास माइकोप्लाज्मा।
ये सारे सूक्ष्म जीव यहाँ पर अपने पास हैं, जिनमें आपके सिलेबस में बैक्टीरिया और वायरस और फंजाई दिए हुए हैं। बैक्टीरिया को अपन हिंदी में कहते हैं जीवाणु और वायरस को बोलते हैं विषाणु और फंगी को बोलते हैं कवक। ये इनके हिंदी नाम है, जो आपको ये चीज़ पूरी तरह समझा देंगे कि असल में इनके गुणा गुण क्या-क्या हैं। पहली बात करते हैं जीवाणु की। जीवाणु असल में सबसे पहले खोजी गई एक सिंगल सेल है, एकल कोशिका है, जिसको एंटोनी वॉन ल्यूवेनहोक ने खोजा था। और इस जीवाणु के ऊपर अपन चर्चा करेंगे कि इसके लाभदायक गुण कौन-कौन से हैं और हानिकारक गुण कौन-कौन से हैं। और इसी तरह से विषाणु, विषाणु के बारे में जब बात करते हैं तो इसके नाम से पता चल रहा है विष के अणु, तो इसका मतलब ये बहुत ज़्यादा जहरीला कंटेंट अपने पास रखते हैं और ये ज़्यादातर अपना नुकसानदायक प्रभाव हमें दिखाते हैं। लेकिन यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, आपको लाभकारी कारक भी इसके पूछे गए हैं, तो हम इसके लाभ के बारे में भी बात करेंगे और हानि के बारे में भी बात करेंगे। और इसी तरह से कवक इस दुनिया में नॉन फोटोसिंथेटिक, इसका क्या मतलब हुआ नॉन फोटोसिंथेटिक का मतलब बिना प्रकाश संश्लेषण के भोजन लेने वाले होते हैं, क्योंकि इनमें किसी प्रकार के वर्णक नहीं पाए जाते, और यदि वर्णक नहीं पाए जाते तो ये प्रकाश संश्लेषण नहीं कर पाते, इसलिए ये अपना भोजन परजीवी के रूप में लेते हैं हमेशा, और ये बिना रंग के होते हैं, इसीलिए ये वाइट नजर आते हैं हमारे को। और इसमें एक बहुत अच्छा शानदार सा एग्जाम्पल आपको ध्यान हो तो सांप की अडानी या सांप की छतरी जिसको बोलते हैं, वो अपने पास कूड़े कचरे के ढेर के आसपास उग जाती है और वो आपने देखी होगी, वो कवक का फॉर्म है। अच्छा, लाभदायक फॉर्म में आपने मशरूम का नाम सुना होगा, टेडस्टूल और कुछ गुच्छी ऐसी होती हैं जिनको सब्जियों में हम इस्तेमाल करते हैं, वो इसका लाभदायक कारक हो गया। तो ध्यान देने वाली बात है, बैक्टीरिया के विषय में हमने बात की, वायरस के विषय में बात की, फंगी के बारे में बात की, और आपके जो टॉपिक दिया हुआ है इन तीनों सूक्ष्म जीवों के लाभकारी और अलाभकारी कारक दोनों शामिल किए हैं। इसका मतलब क्या हुआ, आपको इनके आर्थिक महत्व पढ़ने हैं, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस पढ़ने हैं। तो इसका मतलब इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या होता है भाई, हमारी इकोनॉमी पर इन सूक्ष्म जीवों का लाभकारी प्रभाव और हानिकारक प्रभाव। जैसे फॉर एग्जांपल जीवाणु को यदि हम लें तो बहुत सारे रोग हमारे शरीर में उत्पन्न करते हैं, और इसी तरह से दही को बनाने वाला बैक्टीरिया दही बनाने में काम आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंस रखता है, तो वो लाभकारी भी हो गया और हमारे लिए जो यदि रोग उत्पन्न करते हैं तो ये क्या हो गया, नुकसानदायक हो गया। इसी तरह से विषाणु के बारे में बात करें तो सामान्यतः तो विषाणु 99% जो विषाणु होते हैं वो हमें नुकसान ही देते हैं, लेकिन 1% कहाँ पे काम आते हैं, 1% वैक्सीन बनाने में काम आते हैं। इनके कमजोर प्रभेद, इनके कमजोर प्रभेद जो होते हैं वो बनाने में काम आते हैं। क्या, वैक्सीन। जैसे अभी देखो वर्तमान में एचआईवी का नाम सुना है आपने, दुनिया का ऐसा रोग है यदि एक बार हो जाता है तो आदमी की डेथ वारंट पर साइन हो जाता है, ऐसा मानते हैं। लेकिन <clears throat> उस कारक को भी यदि खोजने में मदद करेगा तो विषाणु का कमजोर प्रभेद ही करेगा। और वर्तमान में आप कोरोना से जूझ रहे हैं, इसके वैक्सीन भी कोरोना के कमजोर प्रभेद से ही प्राप्त होंगे। इस तरह से ये तीनों कारक जो हैं अपने पास अपने सिलेबस में हैं और इनकी स्टडी अपन को करनी है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं अपन दूसरे टॉपिक पे, जिसको हम कह सकते हैं लिविंग बीइंग्स और या कह सकते हैं सजीव। सजीव ये अपना दूसरा टॉपिक रहेगा। अच्छा, सजीव किसे कहते हैं? मतलब जिसमें जीवन के लक्षण उपस्थित हों वह कारक अपने आप में क्या कहलाता है? सजीव कहलाता है। अच्छा, लक्षण कौन-कौन से हो सकते हैं आप सब जानते हैं। खुद के अंदर देखिए उन लक्षणों को। हम सांस लेते हैं, उत्सर्जन करते हैं और उपापचय होता है, जनन करते हैं, वृद्धि करते हैं। ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स यदि उपस्थित हों किसी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म में तो वह अपने पास लिविंग बीइंग्स कहलाता है, या ये कह सकते हैं सजीव कहलाता है। तो इसका मतलब ये है कि भाई ऐसी क्रियाएं जिस भी जीव के अंदर पाई जाती हैं वो सजीव में शामिल होता है। और सजीवों में हम बात करेंगे स्पेशली जो आपके टॉपिक दिए हुए हैं उसमें सबसे पहले दिया हुआ है प्लांट पार्ट। प्लांट पार्ट का मीन्स क्या है? पादप भाग। और पादप भाग में जो मुख्य अपने पास हिस्से रहेंगे उसमें पादप जड़ें रहेंगी या रूट्स रहेंगी, स्टेम यानी तना रहेगा, लीव्स यानी पत्तियां रहेंगी, फ्लावर यानी फूल रहेंगे और फ्रूट रहेंगे। Root, stem, leaves, flower and fruit. तो इन सब के बारे में बात करेंगे। अब बात क्या करनी है, सामान्यतः भाई किसी भी पौधे के ये तो भाग होते ही हैं, लेकिन रूट में कुछ मॉडिफिकेशन होते हैं, कुछ बदलाव हो जाते हैं जिससे भोजन संग्रह करके रूट जो है मोटी हो जाती हैं। रूट्स के टाइप कौन-कौन से होते हैं, कितने प्रकार की जड़ें होती हैं, इस विषय पे चर्चा करेंगे। और यहीं से इनके क्वेश्चन आते हैं दोनों जगह से कि रूट के मॉडिफिकेशन कौन-कौन से हैं और टाइप ऑफ रूट, मतलब रूट के प्रकार, टैप रूट सिस्टम होता है जैसे हम दूसरा कह सकते हैं एडवांटेटियस रूट सिस्टम होता है। तो इस तरह के रूट सिस्टम के बारे में हम बात करेंगे। इसी तरह से तना और तने में होने वाले जो बदलाव होते हैं मॉडिफिकेशन होते हैं, जिससे तना, तने के अंदर क्या-क्या चेंज आते हैं, उसके विषय में यहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है। इसी तरह से लीफ के मॉडिफिकेशन में क्वेश्चन बनते हैं कि भाई कौन-कौन से मॉडिफिकेशन जो है लीव्स में पाए जाते हैं, इनके फंक्शन क्या-क्या होते हैं लीव्स के, और फ्लावर की संरचना कैसी होती है, कौन-कौन से ऑर्गन्स फूलों में प्रेजेंट होते हैं, और फ्रूट्स जो हैं उनके बारे में बात करेंगे कि किस तरह के फ्रूट्स होते हैं, पाए जाते हैं। चलिए, ये तो हो गया भाई प्लांट पार्ट से संबंधित बात। नेक्स्ट थिंग आती है आपके एनिमल प्लस प्लांट सेल, दोनों दे रखी हैं, और इन दोनों सेल्स एनिमल व प्लांट सेल, इनमें दोनों दे रखी हैं। इनमें एनिमल व प्लांट सेल में एक तो इनका स्ट्रक्चर देखना है अपन को, संरचना देखनी है, और दूसरा इनका फंक्शन देखना है, कार्य देखना है। तो इसका मतलब ये कि उसने डायरेक्ट है ना अलग-अलग सेल को पूछा है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दोनों को एक साथ दिया है, इसका मतलब what is the different between the animal cell और प्लांट सेल। प्लांट सेल में और एनिमल सेल में क्या अंतर होता है, इसका तुलनात्मक अध्ययन भी आपको ध्यान रखना है, जिससे क्वेश्चन आएंगे कि भाई इसमें कौन से सेल ऑर्गेनेल्स यानी कोशिकांगक पाए जाते हैं, कौन से एब्सेंट होते हैं, यदि तुलनात्मक रूप से दोनों कोशिकाओं के बारे में बात करें तो। नेक्स्ट टॉपिक आपका रहेगा वो प्लांट से संबंधित रहेगा, जिसमें आपके बात की है सेल डिवीजन की, कोशिका विभाजन की। तो इसका मतलब यह है कि सेल डिवीजन भाई प्रत्येक जीव होता है उसमें सेल डिवीजन पाया जाता है, तो चाहे एनिमल सेल हो चाहे प्लांट सेल हो, उनमें कोशिका विभाजन होता है। और रुडोल्फ वर्चो की एक दिया हुआ सेंटेंस है, वो आपको याद होगा कि कोशिकाओं की उत्पत्ति जो होती है वो पूर्ववर्ती या पहले से उपस्थित कोशिका के द्वारा होती है, और उसी के बाद सेल डिवीजन का पूरा विस्तार आया। तो पूरे सेल डिवीजन के बारे में अपन बात करेंगे। तो ये टॉपिक हो गए अपने पास प्लांट पार्ट से संबंधित, प्लांट के अंदर कौन-कौन से <clears throat> हिस्से हैं, एनिमल सेल और प्लांट सेल के बारे में बात करेंगे, स्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे, सेल डिवीजन के बारे में बात करेंगे। चलिए, ये है अपने पास लिविंग बीइंग से संबंधित टॉपिक जो आपके रीट लेवल सेकंड में आएगा। नेक्स्ट है अपने पास ह्यूमन बॉडी एंड हेल्थ, मानव का शरीर और उसका स्वास्थ्य। जब मानव शरीर और स्वास्थ्य की बात की जाती है तो स्पेशली इसमें जो आपके टॉपिक दिए हुए हैं उनमें मानव शरीर के सिस्टम के बारे में बात की है। सिस्टम का मतलब ये होता है तंत्र, और तंत्र को आप ऐसे समझिए, सबसे पहले तो कौन होती है? सेल होती है। सेल्स एक जैसी सेल्स या डिफरेंट डिफरेंट प्रकार की सेल्स मिलकर क्या बनाती हैं? टिश्यू यानी उत्तक बनाती हैं। उत्तक से ऑर्गन डेवलप होते हैं यानी अंग बनते हैं, और अंगों को मिलाने से सिस्टम बनता है, तंत्र बनते हैं, और तंत्र यदि आपस में मिल जाएं तो फिर हमारी बॉडी बनती है। ठीक है, तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं। तो हमें सिस्टम पढ़ने हैं कि हमारी बॉडी में कौन-कौन से सिस्टम पाए जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं तो आपने रक्त परिसंचरण तंत्र का नाम सुना होगा, ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम एक तंत्र है। श्वसन तंत्र के बारे में सुना होगा, इसी तरह से तंत्रिका तंत्र के बारे में सुना होगा। ठीक है, और इस तरह के जो तंत्र हैं, आहार नाल के बारे में यानी पाचन तंत्र के बारे में आपने सुना होगा। तो ये तंत्र जो हैं वो सारे के सारे हमें पढ़ने हैं, जितने भी सिस्टम हमारी बॉडी में पाए जाते हैं। अच्छा, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आती है माइक्रो ऑर्गेनिज्म से होने वाले रोग, सूक्ष्म जीवों से होने वाले रोग, डिजीज़ जो होती हैं उनके विषय में अपन को बात करनी है। तो ये जो डिजीज़ हैं वो आपके कौन-कौन सी दी हैं उसको डिस्कस करने से पहले मैं एक चीज़ और बता देता हूं आपको। आपको <clears throat> संक्रामक रोग एक टॉपिक दिया है, ठीक है। अच्छा, एक आपके दिया है संतुलित भोजन, ठीक है। अच्छा, सूक्ष्म जीवों से होने वाले रोग कौन-कौन से दिए हैं? तो इनमें आपकी ज़्यादातर बैक्टीरियल डिजीज दिए हैं, मतलब जीवाणुओं से होने वाले रोगों को दिया है, जो स्पेसिफिक आपके उसमें सिलेबस में मेंशन किया है नाम के साथ कि आपको हैजा पढ़ना है, आपको मलेरिया पढ़ना है, आपको विभिन्न प्रकार के जो जीवाणुवीय रोग पढ़ने हैं, ठीक है, टाइफाइड पढ़ना है, डिप्थीरिया पढ़ना है, ठीक है, ये पढ़ने हैं। तो इसका मतलब ये तो हो गए कौन से रोग, जीवाणु वाले रोग। अब नेक्स्ट बात आती है संक्रामक रोग की। संक्रामक रोग हैं ऐसे रोग जो दूसरों के संपर्क में आने से फैलते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अभी वर्तमान में कोरोना चला हुआ है, तो सरकार ने गाइडलाइन जारी कर रखी है कि भाई दो कैंडिडेट के मध्य में छः फीट की दूरी या दो गज की दूरी होनी चाहिए। दो गज की दूरी बना के रखोगे तो कोरोना नहीं फैलेगा। तो इसका मतलब वायरल डिजीज़ है, ये एक वायरस से होने वाली बीमारी है और एक दूसरे के संपर्क में आने से फैलती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस प्रकार के रोग जो एक दूसरे के संपर्क में आने से फैलते हैं संक्रामक रोग कहलाते हैं। अच्छा, संक्रामक रोग में अब जरूरी थोड़ी है केवल जीवाणु जनित रोग ही हो, वो विषाणु जनित भी हो सकते हैं, प्रोटोजोआ जनित भी हो सकते हैं, अन्य प्रकार के रोग भी हो सकते हैं। इसका मतलब यहाँ पर आपके सारे रोग आ चुके हैं, जो सभी रोग आ चुके हैं जो संक्रामक होते हैं। और आपको बता दूं कि ज़्यादातर रोग है ना वो संक्रामक ही होते हैं, बहुत कम ऐसे रोग हैं जो असंक्रामक हैं। तो इसका मतलब सारे के सारे रोग आपको पढ़ने हैं, कहने का मतलब ये है। बैक्टीरियल डिजीज़ तो आपको दे ही दिए हैं और संक्रामक रोग के कारण आपको सारे पढ़ने हैं। अच्छा, और भी लीजिए, संतुलित भोजन आपका नेक्स्ट टॉपिक है। तो हाँ, संतुलित भोजन का मीन्स क्या है? हमारे शरीर के लिए आवश्यक सभी पोषक तत्व हमारे खाने में होने चाहिए, और यदि नहीं है तो क्या होगा? असंतुलित भोजन होगा। और असंतुलित भोजन होगा तो इसका मतलब ये हुआ, इस असंतुलित भोजन में जिस भी तत्व की कमी है वह भोजन हमारे लिए रोग का कारक बन जाएगा। तो भोजन में जो अवयव हैं उनकी कमी से होने वाले रोग भी हमें पूछे हैं, होने वाले रोग भी हमें पूछे हैं। तो इसका मतलब ये है कि इस टॉपिक में किसी भी प्रकार के रोगों को छोड़ा नहीं गया है, सारे के सारे रोग आपको पढ़ने हैं, ठीक है। तो ये इससे संबंधित हो गया, हेल्थ से संबंधित और ह्यूमन बॉडी से संबंधित। तो ह्यूमन बॉडी का मतलब ये हुआ कि भाई इसके तंत्र, आंतरिक तंत्र सारे आ गए हैं और उनसे संबंधित रोगों के बारे में भी अपन चर्चा करेंगे और सूक्ष्म जीवों से होने वाले रोगों के विषय में भी इस टॉपिक में अपन चर्चा करेंगे। चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है भाई, एनिमल रिप्रोडक्शन आपका टॉपिक है और एडोलसेंस। इनको दो भागों में लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अपन एनिमल रिप्रोडक्शन की। एनिमल रिप्रोडक्शन की बात करते हैं तो इसमें आगे मेंशन किया है आपके एसेक्सुअल व सेक्सुअल रिप्रोडक्शन मतलब अलैंगिक जनन। इसका क्या मतलब हुआ अलैंगिक जनन का? इसका मतलब अलैंगिक जनन जो डेवलप्ड जीव हैं उनके अंदर नहीं पाया जाता है। तो इसका मतलब ये कि डेवलप्ड जीवों के रिप्रोडक्शन के बारे में नहीं पूछा है, विकसित जीवों के रिप्रोडक्शन के बारे में नहीं पूछा है। जैसे हमारे अंदर अलैंगिक जनन नहीं पाया जाता, तो इसका मतलब हमें उन जीवों का अध्ययन करना है यहाँ पे जिनमें अलैंगिक जनन भी पाया जाता है और दूसरा लैंगिक जनन भी पाया जाता है, दोनों प्रेजेंट होते हैं, उन ऑर्गेनिज्म के बारे में अपन को स्टडी करना है। ठीक है, तो इसका मतलब ये कि प्रोटोजोआ जितने भी हैं अपने पास, माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी सूक्ष्म जीव हैं अपने पास, वो सारे के सारे इसमें शामिल कर दिए हैं। अच्छा, नेक्स्ट टॉपिक अपने पास क्या है? अडोलसेंस। अडोलसेंस का मतलब क्या हुआ भाई? किशोर अवस्था से संबंधित बात पूछी है। किसे कहते हैं किशोर अवस्था? इसका मतलब यह है कि जब यहाँ पे स्पेशली अपन मानव के बारे में ही बात करेंगे, जब मानव में चौदह साल की उम्र हो जाती है तो उसके बाद उसके अंदर लैंगिक बदलाव होना शुरू हो जाते हैं, हार्मोनल चेंज होना शुरू हो जाते हैं, उसके अंदर लैंगिकता के लक्षण दिखाई देने लगते हैं। तो इस तरह की जो अवस्था होती है वह अवस्था किशोर अवस्था कहलाती है। अच्छा, किशोर अवस्था में मूलतः होता क्या है? मतलब व्यक्ति जनन करने योग्य जो योग्यताएं होती हैं उनको प्राप्त करता है, ऐसी अवस्था होती है, और इसके बाद वह जनन योग्य हो जाता है, जनन करने योग्य हो जाता है। तो उसको अपन क्या कहते हैं? किशोर अवस्था कहते हैं। इसमें प्राथमिक लैंगिक लक्षण जो छिपे हुए होते हैं वो हमें दिखाई नहीं देते हैं, और सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर, द्वितीयक गौण लैंगिक लक्षण जो होते हैं वो हमारी बॉडी पे हमें दिखाई देने लगते हैं। तो इसका मतलब पहला टॉपिक इसमें लिखा है बॉडी चेंज। इसका क्या मतलब है बॉडी चेंज का? शरीर में होने वाले बदलाव, जैसे आदमी की आवाज़ भर्राई हुई हो जाती है, दाढ़ी मूछें आने लगती हैं, कंधे चौड़े हो जाते हैं और लैंगिक अंगों का विकास होना शुरू हो जाता है। इस तरह के गुण होते हैं वो तो मेल्स के अंदर यानी नर के अंदर उत्पन्न होते हैं, और इसी तरह फीमेल्स की आवाज़ जो है वो पतली हो जाती है और जो है वसा का डिपोजिशन होना शुरू हो जाता है उसमें, और लैंगिकता का विकास होता है, हार्मोनल चेंज भी आते हैं। तो इस तरह से ये बॉडी चेंज जो है वो देखने को मिलते हैं। तो पहला टॉपिक अपने पास रहेगा कि भाई कौन-कौन से बॉडी चेंज मेल में और फीमेल में आते हैं जो किशोर अवस्था के दौरान होते हैं। अच्छा, दूसरी चीज़ अपने पास यहाँ पे क्या पूछी गई है? रिप्रोडक्टिव हार्मोन्स।
कौन-कौन से हार्मोन्स हैं जो रिप्रोडक्शन में भूमिका निभाते हैं। तो आपको डायरेक्ट हार्मोन्स के बारे में पूछा है तो लगभग कई बार क्या होता है नाइन टेंथ में अपन पढ़ लेते हैं तो उनकी जानकारी है हमें, भाई फीमेल के अंदर पाए जाने वाले जो हार्मोन होते हैं प्रोजेस्टेरोन होता है और एस्ट्रोजन होता है सामान्यतः, और मेल के अंदर जो होता है वो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन होता है। इस तरह से ये दो हार्मोन जो हैं वो मेल और फीमेल के लिए बहुत रिप्रोडक्शन के लिए ज़रूरी होते हैं। लेकिन इससे संबंधित कुछ हार्मोन भी ऐसे होते हैं जो हमें नहीं पता है और जो लैंगिक अंगों के अलावा किसी अन्य स्थान से स्रावित किए जाते हैं। जैसे थायराइड ग्रंथि से स्रावित होने वाला थायरोक्सिन हार्मोन जो होता है वो सामान्यतः लैंगिक अवस्था के लिए काम आने वाली चीज़ होती है। इसी तरह से हाइपोथैलेमस के द्वारा और अंडाशय के द्वारा स्रावित होने वाले अन्य हार्मोन भी रिप्रोडक्शन में मदद करते हैं, वो भी रिप्रोडक्टिव हार्मोन में काउंट होते हैं। ठीक है, उनके विषय में बात करेंगे कि कौन से हार्मोन का क्या-क्या प्रभाव है। चलिए नेक्स्ट, अगला टॉपिक जो इसमें एडोलसेंस में लिया है, इसमें लिया गया है रिप्रोडक्टिव हेल्थ। रिप्रोडक्टिव हेल्थ यानी जनन स्वास्थ्य के बारे में बात की गई है, और एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाई जन, जनन स्वास्थ्य, और इसके बारे में प्रत्येक व्यक्ति को पता होना चाहिए। इसका जनन स्वास्थ्य का मतलब क्या होता है, सिंपल बात भाषा में हम ये कहें कि जनन से संबंधित जो भी क्रियाएं होती हैं वो स्वस्थ रूप से होनी चाहिए, और यदि वो स्वस्थ रूप से नहीं होती हैं तो होने वाली संतान विकलांग उत्पन्न होती है या संतान होती नहीं है। तो इस प्रकार के दंपत्ति जिनको संतान नहीं होती है बंधे होते हैं या बंधे कहलाते हैं, और उनके लिए क्या-क्या उपचार हैं उस विषय में अपन यहाँ पे बात कर सकते हैं। दूसरा, हम बात कर सकते हैं कि भाई कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड कौन-कौन से हैं, मतलब गर्भ रोकने की विधियाँ कौन-कौन सी हैं, क्या-क्या हमारे मेडिकल साइंसेज में आज तक आविष्कार हो चुके हैं जिनके द्वारा गर्भधारण को रोका जा सकता है। अच्छा, नेक्स्ट, गर्भधारण को रोकना इंपॉर्टेंट क्यों है, इस विषय पे भी अपन को बात करनी है। हम जानते हैं इंडिया की जनसंख्या बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, तो कहीं ना कहीं ये कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड जो होते हैं वो हमारी जनसंख्या को कम करने का काम करते हैं। तो ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक किससे संबंधित है, रिप्रोडक्टिव हेल्थ से संबंधित है। इसके अलावा कई आदमी व्यसन या लत के शिकार हो जाते हैं, जैसे दारू पीना और चरसी हो जाते हैं, ड्रग्स लेने लग जाते हैं, वो भी चीज़ हमारे रिप्रोडक्टिव हेल्थ को ख़राब करती है। तो इस तरह से वे सारी विधियां जिनके द्वारा हमारा जो जनन तंत्र है, या ये कह सकते हैं संतान उत्पत्ति की जो प्रक्रिया है, वो सही रहती है या प्रभावित होती है, तो वो सारा का सारा मैटर जो है वो रिप्रोडक्टिव हेल्थ में शामिल होता है। ये था पूरा का पूरा रीट लेवल सेकंड के लिए बायोलॉजी का सिलेबस बच्चों। और सबसे पहले इन्हीं से संबंधित वीडियो को अपन आगे फॉरवर्ड करेंगे, जिसमें सबसे पहला टॉपिक अपना नेक्स्ट वीडियो में रहेगा माइक्रो ऑर्गेनिज्म, और माइक्रो ऑर्गेनिज्म पर विस्तारित चर्चा हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you so much for the watching video, और मैं चाहता हूं कि आप इनको, इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।